तो स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज का ये वीडियो Delhi Police Constable के सभी एस्पिरेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आज के डेट में जितने भी कैंडिडेट का फिजिकल हुआ है उसमें से कितने कैंडिडेट पास हुए हैं पूरा एनालिसिस बताऊंगा। साथ के साथ आप लोगों को मेल एंड फीमेल कैंडिडेट का कट ऑफ अलग अलग बनेगा तो कितना अंतर देखने को मिल सकता है, इस वीडियो में पूरी जानकारी से आप लोगों को साझा करने वाला हूँ। पिछले दस दिनों की बात किया जाए तो इतना गड़बड़ रिजल्ट किसी भी दिन नहीं देखने को मिला था जितना गड़बड़ आज फीमेल कैंडिडेट का रिजल्ट देखने को मिला है। फीमेल कैंडिडेट एक्चुअल में आज कम प्रेजेंट भी हुए हैं और उनका रिजल्ट भी कम ही आया हुआ है। तो चलिए वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन देते हैं वजीराबाद ग्राउंड का, झाड़ोदा कला ग्राउंड का, एनपीएल ग्राउंड का। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। सबसे पहले मुद्दे की बात कर लेते हैं जो आज का रिजल्ट का रेशियो रहा है। एनपीएल ग्राउंड की बात किया जाए तो इसमें आप सभी जानते हो 500 कैंडिडेट बुलाए जाते हैं। 500 कैंडिडेट में से करीब दो सौ अट्ठावन कैंडिडेट ही आज उपस्थित थे। अगर पास आउट की बात किया जाए 80 से 85 कैंडिडेट ही केवल फिजिकल क्वालिफाई कर पाए हैं एनपीएल ग्राउंड में। दोस्तों ये तो एनपीएल ग्राउंड की बात हो गई। आप लोगों को बता दूं एनपीएल ग्राउंड में एक फीमेल कैंडिडेट को एक इंजरी भी आज काफ़ी ज़्यादा आ गई पैर में। आप लोगों को ऐसी गलती नहीं करना है। कहीं कहीं पर मैदान में कीचड़ है, आप लोगों को थोड़ा संभल कर काम करना पड़ेगा। फिजिकल तो कंडक्ट कराएगा ही दिल्ली पुलिस, जब तक ग्राउंड में पानी नहीं भरा रहता है तब तक पोस्टपोन फिजिकल नहीं करता है दिल्ली पुलिस। नेक्स्ट बात कर लिया जाए अगर वजीराबाद ग्राउंड का, तो इसमें चार ग्राउंड है। 500 कैंडिडेट एक ग्राउंड में बुलाए जाते हैं, 2000 कैंडिडेट वजीराबाद में बुलाए जाते हैं। करीब 335 कैंडिडेट आज के डेट में पास हुए हैं, ये औसतन आंकड़ा है। बात किया जाए नेक्स्ट झाड़ोदा कला में, तो झाड़ोदा कला में जो 1000 कैंडिडेट डेली बेसिस पर बुलाए जाते हैं फिजिकल के लिए। एक ग्राउंड में 500 कैंडिडेट बुलाए जाते हैं, तो उसमें से एक ग्राउंड में करीब प्रेजेंटेशन आया था दो सौ नवासी कैंडिडेट का, 80 से चौरासी कैंडिडेट उसमें से सिलेक्शन पाए हैं। अब अगर झाड़ोदा कला का नेक्स्ट ग्राउंड की बात किया जाए तो नेक्स्ट ग्राउंड में भी दो सौ सत्तर, दो बहत्तर कैंडिडेट ही उपस्थित थे। अगर पास आउट की संख्या की बात किया जाए तो इसमें से करीब 70 से 75 कैंडिडेट ही केवल पास हो पाए हैं। तो रेशियो आप लोग कुल मिलाकर प्रेजेंटेशन का समझ लीजिए कि हर एक ग्राउंड में 300 से नीचे ही प्रेजेंट हुए हैं। अब बात किया जाए कि मेल वर्सेस फीमेल का कितना कट ऑफ का अंतर देखने को फाइनल में मिल सकता है। जिस प्रकार से अब तक का एनालिसिस निकल कर आया है, पास आउट का रेशियो निकल कर आया है, उससे यही पता लगता है कि अगर फीमेल कैटेगरी का दो से तीन नंबर कट ऑफ हाई बनता है, जो कट ऑफ इस समय बना है उस कट ऑफ से, तो आप लोगों का कट ऑफ चार से पाँच नंबर हाई बन जाएगा।
अगर फीमेल कैटेगरी का एक से दो नंबर हाई बनेगा तो आप लोगों का कट ऑफ तीन से चार नंबर ही हाई बनेगा। तो आप लोग समझ लीजिए कि केवल दो से तीन नंबर का ही डिफरेंसेस आप लोगों को देखने को मिलेगा, चाहे फीमेल कैटेगरी का हो चाहे मेल कैटेगरी का हो। जैसा कि हमने आप सभी को बताया था कि अंत दिनों में फिजिकल धीरे धीरे कम कैंडिडेट पास करेंगे, सो इसी प्रकार का रिजल्ट इस दिनों भी आप लोगों को देखने को मिल रहा है। वीडियो को लाइक नहीं की हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए।